बलौदाबाजार हिंसा मामले में गिरफ्तार कांग्रेस विधायक देवेंद्र यादव के मामले में chattisgarh के उपमुख्यमंत्री अरूण साव ने कहा कि बलौदाबाजार की घटना के बाद पुलिस ने विधायक देवेंद्र यादव को बार बार नोटिस भेजा, लेकिन वे कानून के साथ सहयोग नहीं करना चाहते थे और उन्हें कानून पर भरोसा नहीं था। कल जो दृश्य दिखा ये बताता है कि आप अपने आप को कानून से ऊपर मानते हैं। डिप्टी सीएम अरूण साव ने ये भी कहा कि पुलिस ने जो कार्रवाई की है वह साक्ष्यों के आधार पर, तथ्यों के आधार पर की है।
बलौदाबाजार के घटना के बाद बार बार विधायक देवेंद्र यादव को पुलिस ने नोटिस भेजा, साक्ष्य दर्ज कराए, उस पर जिस प्रकार का रुख रहा, आप कानून को सहयोग नहीं करना चाहते हो, कानून पर आपका भरोसा नहीं है। और कल जो दृश्य दिखा ये बताता है कि आप अपने आप को कानून से ऊपर मानते हैं, जांच एजेंसी को सहयोग नहीं करना चाहते हैं, समर्थकों को इतनी भीड़ इकट्ठा करके क्या दर्शाना चाहते हैं। एक तरफ हाथ में संविधान दिखा, हाथ में संविधान लेके कानून का पालन नहीं करेंगे आप, जांच एजेंसियों का सहयोग नहीं करेंगे, ये आपकी मंशा को बताता है। और पुलिस ने जो कार्यवाही की है साक्ष्यों के आधार पर की है, तथ्यों के आधार पर की है।